हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वरतमान में रासवासांसत ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यु हुई लगातार विवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पतपर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम जो शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था, किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ, किस तरह से आगे एक गैंग बनाई, किस तरह से उसने काम करना शुरू किया। यह उनका गुर्गा था, इसको बदमासी का बड़ा सौक था, तो यह बड़े गैंग लीडर मिल गए उसमें था, उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को ठाकुर रंपस सिंग की हत्या, उनके भतीजे साधू मकनुषी ने किया, डेढ़ विश्वा जमीन पर, और जिसके सिल हो गया, उसके भतीजों ने किया, तो 10 अक्टूबर 85 को मकनुषी सिंग को रंपस सिंग के बेटों ने, जिसमें में था, त्रिभूण सिंग और उधर ब्रिजेश सिंग, उसके बाप का मर्डर हुआ था, धौरारा में, एक साहाप सिंग होते थे, इन सब लोगों ने मिल कर के मकनुषी का मर्डर कर दिया, जो में गुरू था मुक्तार अंसारी का, और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला, इसका नाम तो नहीं आया, लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था, दो जनवरी 86 को, थाना साहित पूर छेतन में, जब इसने दो भाई, ब रंपस सिंग के बेटे थे, उनको मार दिया, फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपस सिंग का हवल्दार राजिंदर सिंग बनारस, ट्रेफिक लाइन में तनाथ था, उसके गेट पर मारा, और उसके बाद साधू सिंग जो था, अब इसका गुरू था, मुक्तार का, वो कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है, और साधू सिंग के उहीं मार दिया, और उसके साधू सिंग के मारने बाद ये पूरा गैंग पहुंचा मुडियार घाओं में, और वहां उसका भाई धामोदर था, उसको मार दिया, एक रामा संकर सिंग मार दिया, घर क में दरजन नहीं हंडर्स में लोग मरें तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बदमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वो 85 में विधायक बन गया कम्रिस पार्ट सिंग्य समझवता किया एक नारा चला मिले मुलाइम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम मुक्तार चाता था गाजीपूर सदर से चुनाओ लड़ना मानवर कासी राम जो जाते थे सबीदिन सिदीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाजीपूर में वहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी विश्वनात राम मुनीब दलित उनको जनरल सीट से टिकट दिया कि 20 नॉम्बर 93 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे विश्वनात राम मुनीब दलित घर से निकले और दो गाड़ियां आती है मोट इतना अरालत में तो एलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाइलेक्शन हुआ तो कासी राम जी ने टिकट दिया कालासनात यादों को और रोते हुए पहुंचे किसा मुक्तरवा मार देगा वो चुनाओं ये आतंग था कि टिकट मिला स्य और जीतना था और कैलासनात यादों ने हिम्मत नहीं कि लड़ने की और उसने तो यहां तक किया जो एसपी गाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे मुक्तार रहने नहीं देता था कुछ बड़े सब अच्छे अप्सरतनात हुए मैं कुछ का नाम बता दूं जाव óstब कुमार आजकली एडी जी है एक माहा राजे सिरवास्डों ग्यारा दिन इल रविंदर तीन माहा तरुन गावाद तीन माह यंके सिरवास्डों पाच महारा पंद्रा दिन डौक्ट्र पितिंदर सिंग्स सात माह ब्रिजराज पाच महीना छे दिन, सुवाज दूबे एक महीना बीस दिन वीके गर्ग चार महीना दो दिन, बैभो क्रिशना दो महीना आठ दिन आनन्द कुलकनडी दो महीना दस दिन, रविसंकर शबी एक महीना दो दिन और जस्वीर सिंग एक दिन तो मुक्तार ने ये किया अगर उसके हमसार कोई S.P. नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था और उनको रहता तो जिसके हमसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराद और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूँ कि पोलिटिकल के अलामा जो इसने भरती कराए जो पूलिस फोर्स को क्रिमिनलाइज किया तो इसके क्राइम को बढ़ाने में इसको मजबूत बनाने में पुर्वांचल के पूलिस कर्मियों का बड़ा रोल रहा और उसमें क्यों सिपाही नहीं आईपेस आफसर तक सामिल थे दो घटनाए बताना चाहूंगा 2004 में मैं आईजिलानाडर होता था संसिदी चुनाओ हुआ और आईजिलानाडर ही नोडर अफसर होता है हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा चुनाओ हुआ गाजीपुर में चुनाओ होता था मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए जैसे सुबा चुनाओ हुआ महमदाबाद इसका जो अपना मिंकस्बा है एक बियार थे बीजे पी के ओवर कर उनको एक सैंताली से धरा धर गोली मारी दहसत हो जाए तमंचस मार सकते थे एक सैंताली से फिर दिन में करीव एक बज़े मैं बैठा कंट्रोल रूमें देख रहा था वहाँ पर एक अवलेस राय थे मनुसिनाजी के गाउं के असपास के उनको यह के सैंताली से मार दिया दस्यों बूत पर बाहर यह के सैंताली से दना दन इसके जितने गुरगय अताउर रहमान बा था और यह 2004 में यह सांसद मनगे मैंने रेकमंट किया था यह गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मान कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी तो इस तरह से दूसरा कहना चाहूंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हुआ मैं आजी लान ओर था डी जी आफिस में बड़ा किनारे वाल अपद माना जाता है लेकिन मुझे भी मालूम होता रहता था सेलेंदर सिंग थे इसका नंबर सर्वलांस पर था और यह 2004 की बात है जनवरी इसने लाइट मेशिन गन मंगवाई और जिससे कि क्रशनार नंदराय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए से राइफल से लाइट मेशिन गन लेकर भाग आया और सलेंदर सिंग ने लाइट मेशिन गन और धेर सारेकार्त कुछ पगट दी पोटा होता था जमान ने अटल विहारी भाजपे यह ने बनवाया था जिसको मनमोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया तुस्ती करण मॉडर थे एक डीजी को उसको इतना प्रताडित किया गया डिप्टी एसपी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस दिफा दे दिया अब चुकि पोटागम गदमा कायम हो चुका था प्रेजिक्यूशन के लिए सासन में आया मानि मुलाहिम सिंग जी ने मुकतार उन करता हूं वो सब जो हैं वो कह रहे हैं कि कही ना कहीं इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पोलिस अद्कारी रहे हैं यूपी स्टी एफ के आप चीफ रहे हैं हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरादी हैं उस उसके बावजूद ही मैस्टर इंक्वारी ओडर है एस साइटी बना करके पीछ पुलिस तो कर रही है यह जो पार्टिया है यही तो लाभानुईत होती थी बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको जोगी आदितनास लाए समाजबादी पार्टी तो इसको पालत दी जाए लेकिन अखले से आदो कांग्रेस नहीं देखेंगे क्रिशना रंदाल की पतनी पर क्या भी था जो इसने धरजनों माडर किया पुलिस वालों का माडर किया उनके परिवार का वियत है तो केवल एक ओट बैंग के राजनीत के लिए प्रभावित करने के लिए जो उससे जो ओट बैंग के सौधागर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है जिसने इसको इतना मजबूत बनाया और जेल में गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी अरे मुलाइम सिंग जी तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े वह भी एक हैसे ताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिही कामद असरप का कोई रोल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिही के घर जाकर उसके कुत्ते से हाथ म मुलाइम सिंग जी और वो केस इवियाई में गया और अभी 29 मार्च को छे को सजा हो गई आजम कारवास हती ही कामद होते उनको सजा होती तो आंगरे में से कहा समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली जितने बड़े बदमास उत्तर प्रदेश के उसको समाज समाजबादी पार्टी पाला इतने नहीं चंबल के ढकायद चहो निर्वो गूजर हो ददुवा ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुवा के बाई और उसके बेटा और भाईयों को मलायम सिंग ने समाजबादी में उस समय दिया जब ददुवा पर सात लाग का इनाम था फरार तो even election जबाते थे तो चंबल के ढकायद फर्मान जारी करते थे समाजबादी पार्टी को बते ते निर्वै गूजर इतना वो पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्टी का hero हूँ उसका फर्मान की आपॉर्मान कराते थे बूत की हिम्मत नहीं हो रही है अब आई संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइच कर ली गई है तो ये जोगी राज है मोदी राज है इसमें जीरो टालरेंस है और ये आज इस्तित की ये बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच ट्रिलियन की कुनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक ट्रिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जो गिया देतनात का होगा प्रदेश में 15 दिलियो